ले रहे हैं तो बाइल तरख से घर आ गए और घर आ करके बाल में तेल वगर लगा करके चीरा धरा लिए हालो दोस्तों गूड मॉनिंग कैसे हैं आप लोग मिरकती बहुत ही अच्छे होंगे सोना चारुब लोग पर आप सभी को स्वागत है तो दोस्तों अभी सुबे का वजने वाला है तो भी बजा नहीं है अभी कुछ टाइम है तो फिला अभी हमारा खाना बन रहा है तो यहाँ पर भढ़क जाएगा अधार उसके बाद रेंगे सब्सक्राइब के उसको डबाएगा सब्सक्राइब टीरिय। सब्जी को उतार लेते हैं फिर उसके बाद मकई फाड़कर लाएंगे और अभी आग रहेगा पूरी तरह से और यह मोटा मोटा जो काठी है न यह वाला काठी को हम रहने देंगे ताकि पूरी तरह से यह दिन भर दिन मकई को पकाएंगे सब्जी भी हमारा हो ही जिया है दिन भर खाते हैं सब्जी और भाव के वल है तो सोच रहे हैं कि थोड़ा जोर रहने ही देंगे ताकि दिन भर दिन पूरे पेहाँ पर थोड़ा से मशाला है इसको डाल देते हैं अब इसको अच्छे से मिला लेते हैं अधाक देते हैं उतार लेते हैं इसको तो सब्जी उतार करकर रख लिए हैं और यह पर है मकई तो फाड़ फाड़ करके ले आते हैं छोटा बड़ा जैसा भी मिल जाएं इसे में डाल लेंगे इसका छिलका घर में बैठ करके निकालेंगे अभी का टैम में अच्छा लगता है खाने में ना तो सोच रहें कि अभी उबाल करके बना करके खाही लेंगे ने तो कि कुछ दिन बाद ही यह दिनों दिन पूरी तरह से यह पकने लगेगा तो फाड करके ले आया है बस यही वाला सामने से तो इस तरह से छिलके को हटा ले रहे हैं छोटा-छोटा जान बूच करके लाए हैं ताकि इसको गोटे-गोटा भाफेंगे और आध्या निकालेंगे तो इस तरह से छिलका अटा दे रहे हैं और गमले में रखते जा रहे हैं बनेगा घुगनी घुगनी बोलते हैं तो चोका को हम हटा लिए हैं और अब हम इसको इस तरह से निकाल ले रहे हैं ऐसे निखार जाता है पूरी तरह से निकाल ले रहे हैं जो आ गया है ना तो निकाल लगता है पूरी तरह से जब यहीर सूख जागा तो इस बहुत टायम लगेगा उबलने के लिए इतना सारे मकई को निकाएंगे और ये वाला को रहने देंगे ये वाला को ऐसे ही गोटे-गोटा उबा लेंगे तो निकाते हैं सारे मकई को कि अनिका लए हैं को निकाले के अब इसको इसतर से दो लेंगे देखिए इस तरह से च्पूल से और पी में नहीं निकाले गां कहाए कि यह पूरी तरह से इसी में लट पटाया हुआ राता है ना तो नहीं निकलेगा तो इस तरह से धो ले रहे हैं धो लेते हैं दो-तिन गार इस तरह से साफ हो जाए और इसी डेक्ची में चड़ाएंगे कहीं मतलब उबलने के लिए इसको थोड़ा बड़ा जगा चाहिए तो थोड़ा सा बड़ा जब जगा नहीं रहेगा तो यह अच्छा स्यूब लेगा नहीं छोटा डेक्टिम कराएंगे तो पूरी तरह से पानी स्रीपू बलते रहेगा और जल्दी पकेगा ने पैसे धो-ध अब इसमें पानी डाल देंगे अब इसमें पानी डाल देंगे नमक डाल करके लिए चड़ा देंगे चड़ाई देते हैं तो ही आराम मिलेगा पूचूलय में हम चड़ा दिये हैं अब इसमें डाल देते हैं नमक इस तरह से अब इसमें डाल देंगे पानी डाल दिया है अब इसको ढ़ाक देटे हैं जाक करके इसको कमस कमाज तो दिन भार दिन इसको पक नहीं देए चेक करेंगे पिच भीच में पका की नहीं तो भी ढ़ाक देते हैं ढ़ाक कर ले आते हैं अब ये अराम से ये गज़ा गज़ा पकते रहेगा अब चलते हैं मुदोने खाना खाने और बैल भी बांधना है बैल बांधने जाना है तो सुबे हम सब्जी उता करके खाना खा करके और चले गए थे बैल बांधने के लिए उधर से तो हम लोका काम आप सभी को पता है क्यों गोबा रांगन करना हमारा फ़र्ज है काची को नोला का है का है का है इसको लेकर काई है इसको फारने के लिए पोड़े इसमें थोड़ी है नहीं है पुरा खतम हो गए स्टिकर है साटने वाला जो मिठाए में निकलता है तो अभी टाइम हो चुका है बज गया है साड़े बारा साड़े बारा बज गया है हम लोग इसको नाई पका है बिटा नाई पका है तो साड़े 12 बज़ गया सुब़े इसको लगब नौ सरह नौ बज़े चड़ाए थें साड़े बारा बज गया और अभी तट पक्षी पक्षी नहीं है अब से इंको बताते भी है कैसा हुआ है यह रहा है बस जस की थस है पका है लेकिन मतलब हम लोग चबा सकते हैं चबा सकत ऐसा हो गया है तो लो ये खाने की जीद कर रही है लो दागेगा पता नहीं कप पकेगा साड़े बारा बज गया और हमको इंतिजार करते करते भूख भी लग रहा है अभी नहाद हुआ लिए और मुट फरेश लगेगा गर्मी लग रहा है बारिस तो हो नहीं रहा है बादल पूई तरह से कर रहा है और इसके बाद में गर्मी चलो खाओ जागेगा लेकिन अभी मत खाओ ठंधा होने तो थोड़ा सा इससे पकी गिया है लेकिन ज्यादा नहीं बस थोड़ा साइए छोड़ दे रहे हैं लोना खाओना इंतिजार करते करते हैं चलते हैं अब खाना खाने खाना खाएंगे फिर उसके बाद में कोई भी काम होगा तो खाना हम खा लिए दोपार का और अभी टाइम बज गया है तीन और अभी फिर से चेक करते हैं एक बार हमारा गुगनी को बना की नहीं इस तरह से हो गया है पुरा पाने सोख गया है अभी तक भी नहीं पका है इसको तो हम परेसान हो गया है अब चलते हैं गैस में चल्हाने इंतिजार करते करतें साड़े नौ बजे से अब तीन बज गया है अब रात भी हो जाएगा लेकिन यह पकेगा नहीं चलते हैं कुकर में चढ़ाएंगे और जल्दी से पकाएंगे क्योंकि खाने का इंतिजार हमको बहुत ज़दा बरदास्ट ने करना पड़ता है और किचन को हम इस तरह से पापा बरतन बोले कि तुम यह पर अभी कुछ दिन के लिए रखो और बाकी बात खाना इस जगह पर ऐसे चड़ करके बनाना थोड़ी से नीच हो जाती हूं मैं और नीच हो जाती हूं तो इटा डाल दिये हैं और यह भींजा हुआ है ना तो बोले कि पैर वग्रा गंदा नहीं होगा जड़ा तर तो इसलिए तुम अभी ऐसे काम चलाओ और बरतन को टप में रख दिये हैं कुछ दिन बात बोले कि ऐसे तुम काम चलाओ फिर हम खारी देंगे बरतन रखने वाला तो बरतन को हम यहां पर सारे बरतन जितने भी होते हैं सबको यहीं पर रख और कुछ भी छोटा बहुत समान जो है इस तरह से हमने यहाँ पर साइड कर दे हैं और इसे में चलते हैं अब निकाल करके ले आएंगे और पकाएंगे हमको इंतिजार जादा करने का मन नहीं कर रहा है क्योंकि तीन बज गया शुबह नो बजे से चड़ाए हुए तीन बज तो यहाँ पर हम निकाल लेते हैं और उसके बाद में फिर आप सभी को बताएंगे इसे भी एक हाथ से निकलेगा नहीं तो कूकर में उबालने के लिए चड़ाएंगे तो यहाँ पर हम सब से पहले पानी चड़ा दिये हैं और यहाँ निकाल करके ले आया है तो अब इसमे यहां पर धालेंगे और फिर इसको उबालेंगे तो यहां पर अभी यह गरम हो गया है तो ढाल देते हैं इस तरह से अब इसको हम उबलने के लिए चड़ा देंगे ढ़कन इसका बंद करना है बंद कर लेते हैं ढ़कन बंद कर दिये हैं अब इसको हम पकने देते हैं आज लग रहा है अभी तो हम उधर गैस में चड़ा रहे थें तो मतलब चारुक पापा बोले कि चलो एक बार बैल को सप्रेट देख करके आते हैं फिर उसके बाद में तुम्हारा हमसे पकाते रहना और खाते रहना क्योंकि बैल का देखना बहुत जड़ी हो जाता है और से साम होने को है साड़े चार बज गिया तो बोले कि चलो देख लेते हैं फिर उन घास वगेरा दे लेंगे फिर आराम से रहेंगे तो अभी फिलाल जा रहे हैं और देली हम लोग का यही वला रास्ता से जाना होता है जो की काफी जड़ा पिछर है और बच्चे सब नहाने के लिए जाते न नदी तो इस तरह से हो जाता है ऐसे हीट करके जाना पड़ता है और मौसम फिर तरफ एकदम पूरी तरह से बादली बादल किया हुआ है पता ही नहीं चल रहा है किधर बेर डूगने को है कि नहीं है पता ही नहीं चल रहा है और यह हमारा हस्वा, तो हस्वे से ही हमारा काम सुरू होता है, तो चार पापा बैल को दोनों को सप्रेट करेंगे, उधर में बांधा हुआ है उस तरह से, तो बोल रहे हैं कि हम चिकना जगा में रखते हैं, यह जो गोला बैल है वहाँ पर, तुम गहास काट लो, तो हम गहा गहास काटते हैं, घासा हम काट लिए, दो पोटरा काट दिये हैं, दे दे रहे हैं चार पापा, बैल सबको इस तरह से, खाएंगे अभी, और अभी के, पांच बज गया है, सप्रेट हो गए, अब चलते हैं आराम से घर, घर में जाकर के आराम से खाना वगेरा बनाएंगे फिर साम हो जाएगा, रात हो जाएगा, तो बैल तरफ से घर आ गया है और घर आकरके aur बाल में तिल वगरा लगा करके चीरा जरा लिएं, तो भी हम इसको आनेक बाद में चीराने जरोने तक हम इसको चढ़ा करके छोड़ दे थे, तो चार से पांच सीटी लग गया है, तो तो अब हम इसको भूझेंगे, क्योंकि बहुत टाइम के वेस्ट हुआ हमारा, 9.30 बजे से चढ़ाया हुआ से अभी साम होके 5 बज गया है, तो सुस रहें कि अब हम खाही जाएंगे, तो हम लोग का चबाने का जैसा हो गया है, और बिल का थोड़ा सा फट फट पी गया है, तो ममी भी खाही लेगी, तो अब हम इसको फटाए मारेंगे, तेहां पर हमने तेल डाल दिये हैं, और प्याज और हरमर चाई का फोरन भी काट लिये हैं, इसमें अब हम भूलेंगे, यह गोटा गोटा जो है ना, इसको निकाल दिये हैं, और जिस टेम हमारा डेक्ची में पाक रहा था, उसी टेम चारल पापा निकाल करके खा गये हैं, और चारल, तो तीन बात गया है, तो इसको रहने दिये हैं, और अब हम प्याज को थोड़ा सा खलर आने देते हैं, भूंजाने देते हैं, और इतना सा है, यह पूरी तरह से पाक गया है, तब इसको श्रीप फ्राय करना है, तो पहले प्याज के कलर आने देते हैं, अब हम इसमें डाल देते हैं, हलका इसमें नमक को हम डाल देंगे, पहले हम डाले थे, और पानी यहाँ पर थोड़ा बच गया है, इस तरह से, तो नमक हमारा थोड़ा निकल गया, तो इसमें हलका सा नमक डाल देंगे, लेकिन इसके पहले अच्छेश को हम बहिन लेते हैं, तो मेरा तो घुगनी बन के तयार हो गया है मकई का, तो हमने यहाँ पर निकाल ले हैं, काफी प्यारब बहुत ही सुन्दर दिख रहा है, और अभी घर में कोई नहीं है, चारु पापा अभी खाने जा रहे हैं, और चारु के दादी, बाबु गया हैं, बकरी लेने के तो गमचल के लेदे हैं, और रहे हैं, हाँ़ ये ले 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 विएकर अधनी और के ले ले जार सी जार चारु के आर różne मैंizes, वे ले शारु का रहे हैं